Hello traders and welcome to the studio members. NCC को आज के दिन हमने ट्रेड किया था मॉर्निंग में एंड अभी भी इसके अंदर अपनी पोजीशन चल रही है एंड जस्ट ये प्रॉफिट बुकिंग का ट्रेड था बिकॉज दो दिन से इसके अंदर बाइंग हो रही है और हम इसको देख रहे थे, लगातार देख रहे थे कि बाइंग बाइंग और ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं, अच्छी खासी ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं। कल के ट्रेडिंग सेशन में भी प्राइस ने एक अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बनाई अप साइड की तरफ। बट एक चीज़ जो इसमें नोटिस करने वाली है, जब आप वॉल्यूम्स को देखोगे, जब volume का यूज़ करोगे तभी ये सारी चीज़ें देखेंगे, अदरवाइज़ आपको नहीं दिखेगी। बिकॉज किसी भी इंडिकेटर को आप यूज़ करो वो यहाँ से एक बाई सिम्टम ही दिखाएगा, क्योंकि प्राइस आपका बाई हो रहा है और एक सपोर्ट के ऊपर ही लगातार सपोर्ट ले रहा है, लगातार सपोर्ट ले रहा है। एंड एक इंटरनल स्ट्रक्चर्स अगर देखोगे एंड अगर इंटरनल स्ट्रक्चर्स देखोगे तो फिर आपको ये वाली कैंडल्स दिखाई पड़ेंगी। तो कुल मिलाकर के प्राइस है सपोर्ट पर, हाइज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, बट जब आप वॉल्यूम्स को देखते हो तो यहाँ पर आपको वो चीज़ें दिखाई पड़ती जो अदर कोई इंडिकेटर आपको दिखा नहीं सकता या फिर आप नेकेड आइज के थ्रू वो चीज़ देख नहीं सकते। वो क्या है, प्राइस तो हमें दिख रहा है कि बुलिश है बट वॉल्यूम्स लगातार गिर रहे हैं, मतलब कि प्राइस अप में जा रहा है लेकिन स्ट्रांग नहीं है। एंड आपको पता है अपने इस वाले सेटअप को हम लोग बोलते हैं डिक्रीजिंग लोज, जब कॉन्टिन्यूसली सेम कलर की कैंडल एक के बाद एक फॉर्म होती हैं बट जो वॉल्यूम्स होती हैं वो कम होंगी। उसके नेक्स्ट सेशन में हम लोग अपोजिट साइड्स के ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, मतलब कि शॉर्ट साइड के कंफर्मेशंस लेंगे एंड ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। ये चीज़ होती है कि जब कैंडल्स के सिग्नल्स हम लोग देखना स्टार्ट कर देते हैं वॉल्यूम्स के साथ में। तो आज इसके ऊपर एक अच्छा खासा डिस्कशन हम लोग करेंगे, किस तरह से हम लोग कैंडल्स के सिग्नल्स को पकड़ सकते हैं। अब ये सिग्नल्स लोअर टाइम फ्रेम के हों या फिर हायर टाइम फ्रेम, इन दोनों ही टाइम फ्रेम्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ट्रेड जो हमारा चल रहा है, देखिए ये तो एस्प्रेसो का ही चार्ट ओपन है, तो यहाँ पर जो स्टॉप लॉस अपना लगा हुआ है 158.20 का स्टॉप लॉस है, 157.40 पर यहाँ पर हमने अपनी शॉर्ट सेलिंग की हुई है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं एंड ट्रेड सभी चल रहे हैं बिकॉज तीन बजने वाला है। हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि प्राइस काफ़ी नीचे की तरफ जाना चाहिए था, लेकिन उतना मूवमेंट नहीं हुआ है। प्रीवियस टू प्रीवियस डे का जो सेशन रहा है इसके हाई के अंदर मार्केट आई है, तो हमें लग रहा है कि प्राइस ने, क्योंकि कल के सेशन का भी लो हुआ and previous to previous day के सेशन के अंदर मार्केट आई, तो इसने एक सपोर्ट ब्रेक किया है। हालांकि अब टाइम तो नहीं है, लेकिन इसे और भी नीचे गिरना था, ऐसी मेरी उम्मीद थी। फिलहाल ये सब अलग बातें हैं, ट्रेड्स हमारे चल रहे हैं। इस वक्त की जो पोजीशन लोग अपनी ओपन कर लेंगे तो nine thousand two hundred and fifty seven rupees के around, nine thousand two hundred seventy five rupees के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। सो, अभी फिर से हम लोग चार्ट के ऊपर चलेंगे एंड यहाँ पर अब ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, ये थोड़ा सा कंफर्टेबल हमको लगता है, ईज टू यूज़ है। ट्रेडिंग व्यू का चार्ट ये भी है, ट्रेडिंग व्यू का ही आपका एस्प्रेसो भी यूज़ करें, लेकिन ये थोड़ा सा पहले से यूज़ करें तो ये थोड़ा सा आसान लगता है और आदत भी इसी की पड़ी हुई है, अदरवाइज़ इसमें उसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो अब आगे की जो एनालिसिस हम लोग ट्रेडिंग व्यू के ऊपर करेंगे एंड एक चीज़ समझना, कोई भी कैंडल हो उसके अंदर हम लोग वॉल्यूम्स को जब मर्ज करते हैं या इवन आप चलिए शुरुआत में वॉल्यूम्स को ना पढ़ो तो वो सिर्फ और सिर्फ प्राइस की कैंडल्स को देखते हुए ही आप किस तरह से सिग्नल्स को प्रेडिक्ट करोगे, कैसे उसके अंदर से सिग्नल्स आप निकालोगे। सिग्नल्स लाइक ये मत समझिएगा कि बाइंग एंड सेलिंग के सिग्नल्स, बाइंग एंड सेलिंग के सिग्नल्स तो इंक्लूड है, इसके अलावा बहुत से सिग्नल्स लाइक एक रेजिस्टेंस का सिग्नल हमें कैसे मिलेगा, एक रेजिस्टेंस किस तरह से मिल सकता है, एक सपोर्ट हमें कैसे मिलेगा, इंटरनल स्ट्रक्चर, अभी हमने एक वर्ड यूज़ किया था, वो इंटरनल स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, किस तरह से हम लोग बाइंग एंड सेलिंग को अप्रोच करते हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। अपना TELEGRAM CHANNEL का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो ग्रुप में हम मॉर्निंग में अपडेट करते हैं एंड वहाँ से आपको लाइव मार्केट में सपोर्ट मिल जाता है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोज़ बनाने में आप लोगों तक पहुँचाने में, क्योंकि ये जो भी चीज़ें आप चाहें तो पास्ट में जितने भी हमने वीडियोस अपलोड किए उन सभी वीडियोस को उठा करके देख लो, या फिर कोशिश रहेगी कि अपकमिंग जितने भी आने वाले सेशंस के वीडियो अगर होते हैं ना तो सारे के सारे एजुकेशनल वीडियोस मिलेंगे, क्योंकि इसमें कुछ भी इधर उधर की बातें नहीं हैं कि हम जिस चीज़ से, जिस सेटअप से ट्रेड एग्जीक्यूट करें वो सेटअप्स आपको बता रहे हैं, कैसे हम लोग कैंडल्स को रीड करेंगे वो बता रहे हैं कि लखपति बन जाओ और पाँच लाख और पचास हज़ार और दो लाख चार लाख रुपये आ जाएंगे। नहीं, सिंपल धरातल पर रहते हुए चीज़ों को समझते हुए जो रियलिटी है, अनरियलिस्टिक सपने देखना मतलब ये सारी चीज़ें गलत। धरातल पर रहते हुए रियलिस्टिक वे में, रियलिस्टिक अप्रोच में, एक प्रोफेशनल वे में एंड एक स्टूडेंट अप्रोच के साथ में आगे की तरफ बढ़ो, चीज़ें आसान होंगी आपके लिए। वरना एकदम से अचानक से सोचोगे कि ये मिल जाए वो मिल जाए और सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी, तो ऐसा होता कुछ नहीं है एंड इन्हीं रीजंस की वजह से आप लोग लॉस करते हो। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अब एक चीज़ देखिए, ये जो हम आपसे बात बोल रहे हैं सिग्नल्स की, ये लाइक है क्या, किस तरह से इनका यूज़ किया जाता है, कैसे हम लोग समझे, कैसे मार्केट से इंटरेक्ट करते हैं। पहली चीज़ तो चार्ट्स को फील करो, हमेशा टेक्निकल्स में उलझे रहना, इंडिकेटर्स में उलझे रहना, अपनी गणित लगाते रहना, जो चीज़ें नहीं है वो हो जाएगी ऐसे प्रिडिक्शंस के साथ में मार्केट को ट्रेड करना। चार्ट्स चल रहा है उसको देखो, उसको समझने की कोशिश करो, उसको फील करो थोड़ा। अब जैसे एनसीसी है, हमने सारी मार्किंग्स चलिए रिमूव कर दी। अब हम अगर नेकेडली आपसे बोलें कि मार्किंग करिए तो मार्किंग से कहाँ से स्टार्ट होंगी, कैसे स्टार्ट होंगे, तो हमें कोई ना कोई एक ऐसा पॉइंट स्टार्ट करना पड़ेगा जहाँ से हम लोगों को रीडिंग्स करनी है। क्या करें, किस तरह से मार्किंग्स की जाएंगी और कहाँ से रीडिंग ये अपनी शुरू होगी। जब हम लोग ये चीज़ें करना स्टार्ट कर देते हैं और चार्ट्स के ऊपर जो लाइंस रखते हैं और जो ट्रेंड्स वगैरह ड्रॉ करते हैं, यहाँ से फिर निकल के आते हैं ये सिग्नल्स। सिग्नल्स जैसे एक रेजिस्टेंस आपका बन रहा है, हम कुछ नहीं करते हुए सिर्फ अपनी इस रेजिस्टेंस कैंडल को मार्क कर लें। अभी हमने कुछ नहीं किया है, सिर्फ इस ग्रीन वाली कैंडल को मार्क किया है। एंड यहाँ पर भी जब आप वॉल्यूम्स को देखोगे तो वॉल्यूम्स भी आपकी लो है, प्राइस तो ऊपर की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स लो है, और ये बन गया एक रेजिस्टेंस। सेम मेथड के थ्रू आज भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया कि कंटिन्यूसली सेम कलर की कैंडल बन रही है बट वॉल्यूम्स कम है, शॉर्ट सेलिंग। यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, वॉल्यूम्स कम है, शॉर्ट सेलिंग। ये तो सिंपल सी चीज़ हो गई। बट होता क्या है, इन दो कैंडल्स ने मिल करके एक रेजिस्टेंस बनाया या फिर सपोर्ट्स बनाए। अब यहाँ पर हमने क्या किया, सिर्फ इस एक ग्रीन वाली कैंडल का हाई मार्क कर लिया और इसका चलिए हम लो भी मार्क कर लेते हैं। देखिए सिर्फ एक कैंडल के हाई एंड लोज को वॉल्यूम्स के साथ जब हमने इंक्लूड किया तो एक रेजिस्टेंस मिल गया, एक सपोर्ट मिल गया। अब यहाँ से आपको वो सारी चीज़ें पकड़नी है जो मार्केट आपको सिग्नल दे रही है बार बार, जिस चीज़ के सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं, लाइक कि ये बन जाता है आपका एक रेजिस्टेंस एरिया, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ नहीं जा पा रही है। ये देखिए, इसको समझिए कि वॉल्यूम्स कम है, अगर ऊपर की दिशा में मार्केट को जाना है तो हैवी volume के साथ में ऊपर सस्टेन होना पड़ेगा। ये एक तरह का स्ट्रॉन्ग सिग्नल होगा, बट अभी जो मार्केट रिएक्ट कर रही है एक तरह से साइडवे मार्केट में हमें वीक सिग्नल्स दिख रहे हैं, यानी कि ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन जा रहा है। जब तक हैवी volume नहीं आएगी ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं होगा, और तब तक देखिए मार्केट आपकी साइडवे ही पड़ी हुई है। वापस से प्राइस आपका आपके सपोर्ट पर आया एंड सपोर्ट के बाद में फिर से रिजेक्ट होकर के अपसाइड की तरफ चला गया और तब से हाई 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 वापस देखिए मार्केट नीचे की तरफ आई, इसने वॉल्यूम्स इंक्रीज नहीं हुए, प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स आपके कम हो रहे हैं। क्या सिग्नल मिल रहा है कि सपोर्ट, ये जो सपोर्ट है ना, यहाँ से मार्केट आपकी अप साइड की तरफ तो जा रही है बट स्ट्रांग नहीं है। एंड यहाँ से देखिए मार्केट ने वापस से आपको डाउन साइड की तरफ के मूवमेंट्स दिखा दिए। ये सिर्फ अगर आप गौर करोगे तो हम इसमें किसी तरह के पिन बार, किसी तरह के मदर कैंडल, डोजी वगैरह इसके ऊपर डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। सिर्फ कैंडल्स की बॉडी को समझो, उनकी वॉल्यूम्स को देखो। अब यहाँ पर जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स होते हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर्स का मतलब ये होता है कि स्ट्रक्चर्स के अंदर स्ट्रक्चर्स फॉर्म हो गए। लाइक ये आपकी कोई एक मदर कैंडल है, जस्ट एग्जांपल ये एक मदर कैंडल, हमने इसका हाई और ये दोनों लो और हाई मार्क कर लिए। अब इस मदर कैंडल के स्ट्रक्चर को तो प्राइस को ब्रेक करना पड़ेगा ना, लेकिन अगर ब्रेक नहीं कर रही और इस रेंज के अंदर एक और स्ट्रक्चर बन जा रहा है तो ये होता है इंटरनल स्ट्रक्चर, मतलब कि सपोर्ट्स के अंदर नए सपोर्ट्स बन रहे हैं। अब यहाँ पर वापस से अगर मार्केट कोई सपोर्ट फॉर्म कर देती तो ये देखिए सपोर्ट्स के अंदर सपोर्ट्स बन रहे हैं, ये होते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर्स। तो एक स्ट्रक्चर के अंदर देखिए आपको दो दो स्ट्रक्चर्स दिखाई पड़े हैं, कौन सा स्ट्रांग है कौन सा वीक, ये बात की बात है। अभी एनसीसी के ट्रेड्स में हम लोग क्या सिंपली देख रहे हैं कि एक तो हमने ये कैंडल मार्क कर ली, अब जब दूसरा आप देखोगे तो एक ये ग्रीन वाली कैंडल आप मार्क कर लो और दूसरा ये वाली कैंडल मार्क कर लो। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इस जगह पर प्राइस ने भी वॉल्यूम्स को इंक्रीज किया, प्राइस नीचे की तरफ आया एंड यहाँ से देखिए अप साइड की तरफ, ठीक है, वॉल्यूम्स आई बट प्राइस सस्टेन नहीं हुआ, वो रेंज के अंदर ही रहा है। फिर से देखिए मार्केट ने अपने रेजिस्टेंस के पास में एक रिजेक्शन देखा है, वापस से नीचे की तरफ गिर गई और फिर देखिए प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाने लगा, वॉल्यूम्स नहीं है, अगेन प्राइस आपका नीचे की तरफ आ गया। क्या समझ में आया कि इस जगह पर हमें एक वो पॉइंट मिला जहां से हम लोग ट्रेड्स को आगे की तरफ एग्जीक्यूट कर सकते हैं, वो पॉइंट्स हमें मिले, वो पॉइंट ऑफ एक्शंस मिले। समझ रहे हैं ना, सब कुछ हमारी आंखों के सामने ही है। लेकिन अगर नेकेड आइज के थ्रू आप एनसीसी के चार्ट को ड्रॉ करो और अभी जिस तरह से हमने, क्योंकि अलग से तो कोई चार्ट अपना बना नहीं है, सिंपल वे में हम लोग जैसे चार्ट एग्जीक्यूट कर, यहाँ पर देखिए अपने सेम जो अपनी एनालिसिस वहाँ पर उसी से हमारा यहाँ पर ट्रेड भी एग्जीक्यूट है। सो अभी तो चल ही रहा है फिलहाल, कितना है नौ हज़ार चार सौ रुपये के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। अब आ जाइए सीधे आप फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम पर समझ में आया ना, आज के दिन हमें शॉर्ट सेलिंग करनी थी, ये तो डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग क्लियर है।
आज के अकॉर्डिंग हमारा रेजिस्टेंस बन रहा था वो ये वाला बन रहा था, मतलब पॉइंट ऑफ एक्शन भी मिल गया, हमें सेलिंग करनी है या बाइंग करनी है ये भी समझ में आ गई, और इसके जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया मिल रहे थे या सपोर्ट एरियाज मिल रहे थे ये भी समझ में आ गए। तो कुल मिलाकर के हमने एक तरह से सिग्नल्स को पकड़ा जो चार्ट हमें इंडिकेट करने की कोशिश कर रहा था, जो इंडिकेशन हमें यहाँ से मिल रहे थे। अब आ जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर, बिकॉज जो एंट्रीज वगैरह होंगी वो सारी की सारी लोअर टाइम फ्रेम पर, ठीक है। अब मॉर्निंग में फाइव मिनट पर जिस तरह से मार्केट रिएक्ट कर रही थी, आप सिर्फ उस पर गौर करना। हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है, क्लियर है, बाई तो नहीं ही करेंगे। अब इस जगह पर देखिए प्राइस क्या कर रहा था, मॉर्निंग में एक सपोर्ट बन रहे थे यहाँ पर। सपोर्ट किस तरह के कि price high low high low high again low, फिर हाई लो हाई लो। आप देख रहे हो ना कि यहाँ पर किसी भी तरह से हाई को मार्केट प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है, एक भी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आपको नहीं दिखी, समझ रहे हैं। एक देखिए मॉर्निंग में एक ये हाई लगा, इसके बाद में एक ये हाई लगा, और प्राइस इस हाई से नीचे की तरफ ही आ रही है। तो बाई तो हमें यहाँ लोअर टाइम फ्रेम पर भी नहीं दिख रही है, सिर्फ हम ये देख पा रहे हैं कि ये जो ब्लैक वाली लाइन, समझ रहे हैं ना, ब्लैक वाली लाइन कहाँ से हमने ड्रॉ की है, ये डेली टाइम फ्रेम की अपनी मार्किंग है। अब डेली टाइम फ्रेम के पास में मार्केट सपोर्ट ले रही है और हमें ये भी मालूम है कि हमें करनी शॉर्ट सेलिंग और बाई तो हम नहीं ही करेंगे। जैसे ही प्राइस ने हमें डाउन साइड के सिग्नल्स दिए कि सपोर्ट्स ब्रेक हो रहे हैं, डाउन साइड के सिग्नल्स का मतलब आप देख रहे होगे यहाँ पर पॉली लाइन से हमने कुछ ड्राइंग्स किए, इसको फिर से करते हैं। देखिए लो हाई अगेन लो, फिर से हाई लो एंड हाई, ठीक है। प्राइस अपने सपोर्ट्स को बार बार प्रोटेक्ट कर रहा है, सपोर्ट्स ब्रेक नहीं हो रहे हैं और रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हो रहा है। अब दिन में जहां सबसे पहली बार सपोर्ट ब्रेक हो रहा है वो कैंडल्स कौन सी है हमारी, वो ये ग्रीन वाली कैंडल है। जब हाई volume के साथ प्राइस ने नीचे की तरफ देखिए यहाँ पर एक क्लोजिंग दिखाई, एक हाई volume ग्रीन कैंडल बनी। अब प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर नहीं निकल रहा है, यहाँ पर इसने इस रेंज को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। अब इस बड़ी वाली ब्लैक कैंडल के अभी लास्ट हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें volume और प्राइस को मिला करके कुछ कैंडल्स हमने कुछ पाँच या छः कैंडल्स थी जो हमने आपसे कहा था प्रैक्टिस करना। उसमें हमने ये चीज़ बताई कि एक कैंडल के अंदर कई सारी कैंडल्स बन रही हैं एंड उसके वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, इससे ये जो बड़ी वाली कैंडल है इसकी स्ट्रेंथ का पता चलता है। तो अगर वो वाला वीडियो आपने देखा है तो आपको समझ में आ रहा होगा कि देखिए इस वाली कैंडल के अंदर कितनी वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई हैं, एक दो तीन, एंड हैवी volume के साथ नीचे की तरफ क्लोजिंग। तो दिन का सबसे पहला ये सपोर्ट था, वो सपोर्ट भी चला गया एंड यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो जो हमें एग्जीक्यूशन के वक्त प्राइस मिला 157.40 का हमें प्राइस मिला था शॉर्ट सेलिंग का। समझ में आ रहा है ना, डेली टाइम फ्रेम पर ये रेजिस्टेंस के पास में है, लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस बार बार सपोर्ट बना रहा है एंड अपने रेजिस्टेंस को ये प्रोटेक्ट कर रहा है। जैसे ही इंट्राडे के हमारे सपोर्ट्स का, यहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। स्टॉप लॉस जो भी है 157 के अब 80 पैसे के आसपास का अपना एसएल लगा था, यहाँ से एक बार देख लेते हैं। 158.20 का स्टॉप लॉस है, 158.20 यहाँ पर इस जगह पर अपने स्टॉप लॉसेस लगे हुए थे क्योंकि प्राइस नीचे की तरफ आ गया। अब इसका ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल हमें लग रहा था मॉर्निंग में जब ट्रेड वगैरह निकले थे।
तो इस लाइन को भी हम डिलीट कर देते हैं। आई होप कि क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से एग्जीक्यूशन वगैरह की इस लाइन को। सो ट्रेड हमारा चल रहा है अभी, देखिए प्रॉफिट्स कम हुए हैं, डेफिनेटली यहाँ पर प्रॉफिट काफ़ी कम हो गए, सेवन थाउजेंड हो गया ना। अब मार्केट भी क्लोज ही होने वाली है, फाइव मिनट पर चले जाते हैं। अब ऐसा सिर्फ एनसीसी में ही नहीं, आप किसी भी स्टॉक में उठा लो। अब बैंक निफ्टी को तो हम छोड़ ही देंगे फिलहाल। आप भारत फॉक पर आ जाओ, ठीक है, भारत फॉक को देखो, डेली टाइम फ्रेम पर आओ, कैंडल्स को पकड़ो, सिर्फ कैंडल्स को देखो क्या हो रहा है। बड़ी सी ये ग्रीन वाली कैंडल आपकी बनी हैवी volume के साथ में, एंड यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। ओके, अब इंटरनल स्ट्रक्चर्स कौन कौन से बन रहे हैं आपके, लाइक हाई ये हो गया एंड ये आपका हो गया लो, ये भी सपोर्ट हो गया एंड ये भी सपोर्ट हो गया। आप देख लेना कि अब मार्केट यहाँ पर किस तरह से सिग्नल दे रही है, किस तरह से आपको इंडिकेट कर रही है। एक रेजिस्टेंस पॉइंट, अगेन देखिए ये आपका दूसरा रेजिस्टेंस पॉइंट, हाइस हाइस। अगर प्राइस ने आपके रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इस वाली कैंडल के हाई को तोड़ने से पहले मार्केट इस वाले सपोर्ट पर जाकर के सस्टेन होगी। अगर ये सस्टेन होगी यहाँ पर तो डेफिनेटली प्राइस आपका रेजिस्टेंस ब्रेक कर देगा। और अगर अप साइड की तरफ फिर नहीं गई, इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे आकर के इसने क्लोजिंग दिखाई, तो फिर मार्केट फिर आपको नीचे ही दिखाई पड़ेगी। ये भारत फॉक का चार्ट है, सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त का चार्ट। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, मार्केट को थोड़ा सा देखने का जो पॉइंट ऑफ व्यू ना वो हमें मिलता है, तो चीज़ें आसान होती है, समझ में आता है। आप अगर उन्हीं ट्रेडिशनल कैंडलस्टिक्स में फंसे रहोगे, bullish engulfing, tweezer top, hammer, dragon fly doji, inverted hammer, morning star, three soldier, hanging man, gravestone, shooting star, evening star, कितने ही कैंडल्स पढ़े एक पैसे बिल्कुल काम की नहीं है ये सब। एक, एक कहा जाता है सेंसलेस कैंडल्स, पढ़ने में बहुत अच्छी लगती हैं, जिस वक्त आप पढ़ रहे होगे तो पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, समझ में भी आ जाएगा, लगेगा कि ठीक है यार अब कल से इस पर से पैसा बनने लगेगा। एक्चुअल मार्केट में जब आप काम करने आते हो तो ये सारी कैंडलस्टिक्स भी आपको लगता है कि एक पैसे की नहीं है, ये कैंडलस्टिक है। और दूसरा फिर कई सारे पैटर्न्स आ जाते हैं, double bottom, triple bottom, inverted head and shoulder, ascending triangle, symmetrical triangle, flag, cup and handle, butterfly, पता नहीं कितने पैटर्न्स वगैरह हैं। ये सब जब बन जाते तब समझ में आता है अच्छा यहाँ पर कप एंड हैंडल बना था, एंट्री लेते हो तो प्रॉफिट हो जाता है, कल से लेंगे। कल भी आपको कप एंड हैंडल तभी दिखाई पड़ेगा जब बन चुका होगा और जब मार्केट चल चुकी होगी। मॉरल ऑफ द स्टोरी, इन सारी चीज़ों से हट करके कुछ जो रियल मार्केट में चीज़ें काम करती हैं, जैसे कैंडल्स को हम लोग कैसे पढ़ेंगे, अगर हम चाहें तो पिन बार की ये एक बड़ी सी विक होती है, कितना आसान है सारी चीज़ों को समझा देना। ये बड़ी सी विक होती है एंड ये आपकी बनती है ओपन प्राइस और क्लोजिंग प्राइस। यहाँ पर एंट्री ले लो, यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दो, लगा दो आप स्टॉप लॉस और टारगेट। कोई भी कैंडल सिंपल वे में काम नहीं करती, आपको उसके अंदर वॉल्यूम्स को ऐड करना पड़ेगा, उन कैंडल्स के अंदर कुछ कैंडल्स को इंक्लूड भी करना पड़ेगा, तब जाकर के कोई कैंडल आपके लिए परफेक्ट कैंडल बनती है। अचानक से देखिए दो कैंडल बनी है, जो भी अपना प्रॉफिट था वो कम होकर के भी फाइव थाउजेंड के अराउंड आ गया है, सिक्स थाउजेंड हो गया। हम्म, ये चलता रहता है। अभी देखिए लास्ट तक हम होल्ड कर रहे हैं, लास्ट में जो वोलेटिलिटी होती है उसमें प्रॉफिट्स इंक्रीज भी होते हैं और कम भी हो जाते हैं, हम इसके लिए रेडी रहते हैं हमेशा। सो, अभी तो करीब छः हज़ार के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है, जबकि हमें दस या ग्यारह हज़ार के अराउंड का प्रॉफिट हो रहा था।
अब क्योंकि समय नहीं है तो यहाँ से बाहर निकलना पड़ेगा, तो इस वजह से अब ऑर्डर बुक में चल करके अपने स्टॉप लॉसेस को करते हैं cancel and position book square of N S C one five five double five तो सही मिल रहा है, one five five double five, one five five double five, one five five double five पर अपने एग्जिट्स लगे हुए हैं। सो दस पैसे थोड़ा सा नीचे आ जाए तो यहाँ से हम लोग बाहर हो जाएंगे। वन फाइव फाइव डबल फाइव, कोई हड़बड़ी नहीं, किसी तरह की कोई हड़बड़ी नहीं। अब देखिए निकल चुके होंगे हम लोग। हाँ, ऑर्डर्स एग्जीक्यूटेड। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, सारी क्वान्टिटीज़ निकल गई। Six thousand four hundred seventy five rupees का प्रॉफिट है। ओके <laughs> सारी क्वान्टिटीज़ हमने यहाँ पर निकाल दी अपनी एंड अभी एक भी ऑर्डर पर नहीं बचा है एंड ज़ीरो क्वान्टिटीज़ हैं। एंड एक बार इसको फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। सिक्स थाउजेंड, हाँ, six thousand four hundred and seventy five rupees का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ. ठीक है, थोड़ा सा लास्ट में जाकर के मार्केट वॉलेटाइल हो गई थी, अदरवाइज यहाँ पर चार करीब नौ दस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हमें दिख रहा था। की तरफ अभी मूवमेंट्स हो रहे हैं। हालांकि डेली टाइम फ्रेम पर पता ही है, रेड कैंडल में ही, रेड कलर की ही कैंडल बनेगी डेली टाइम फ्रेम पर। सो वही अपनी एक्सपेक्टेशन थी, जो भी है थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेकर के से बाहर निकल गए। हालांकि प्रॉफिट्स हमें नीचे की तरफ ही बुक कर लेनी चाहिए थी। क्यों हमने बुक नहीं किए? क्योंकि जो रियल टारगेट था अपना वो ये वाला, हमें इस जगह पर ट्रेड्स लगाने थे बिकॉज ये कल के सपोर्ट्स थे, ये लास्ट सपोर्ट थे जो कि कल मार्केट ने ब्रेक नहीं किए थे। तो one fifty four point two zero हमारा मेन टारगेट था, लेकिन यहाँ तक मार्केट नहीं पहुँची है। इसी जगह से इसने कंसोलिडेशन करना स्टार्ट कर दिया इस एरिया से एंड स्विंग्स ऊपर की तरफ ब्रेक होगा और मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है। अभी आज के सेशन में हम आपको दो कैंडलस्टिक्स बताएंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो कैंडलस्टिक्स। आपका काम होगा इन दो कैंडलस्टिक्स को मास्टर करना, और ये नेकेड कैंडलस्टिक्स ही नहीं होंगी, वॉल्यूम्स के साथ इनको हम इंक्लूड करेंगे एंड चार्ट्स के ऊपर थोड़े से एग्जांपल देकर के इसको समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला तो है इंटरनल स्ट्रक्चर्स। इंटरनल स्ट्रक्चर्स का यूज़ कैसे करते हैं? इंटरनल स्ट्रक्चर का यूज़ कैसे करते हैं? जैसे कि एक कैंडल आपकी, जैसे कि एक कैंडल आपकी बन गई है बड़ी सी कैंडल, ये होती है हमारी मदर कैंडल। मदर कैंडल को हम और स्ट्रॉन्ग कैसे बना सकते हैं? आप इसके अंदर वॉल्यूम्स को ऐड करो। वॉल्यूम्स को इस तरह से ऐड करना है कि जैसे फर्स्ट जो बड़ी वाली कैंडल होती है उसके अंदर छोटी volume आएगी। छोटी volume का कंपैरिजन हमें कैसे करना है, जो इसकी नेक्स्ट कैंडल बनती है इस वाली कैंडल से, ये वाली कैंडल हमारी बड़ी होगी वॉल्यूम्स। पिछली जो कैंडल हमारी बनी है इससे ज़्यादा volume हमारी सेकंड वाली कैंडल में आएगी, बट ये वाली जो कैंडल होगी ये छोटी होगी अपनी प्रीवियस कैंडल से प्राइस की। वॉल्यूम्स में क्या होगा, सेकंड वाली volume ज़्यादा होगी अपनी फर्स्ट वाली volume से। तो ये पूरा बन गया आपका एक स्ट्रक्चर। अब इंटरनल स्ट्रक्चर्स कैसे काम करता है कि प्राइस आपके इन लेवल्स को ब्रेक नहीं कर पाएगा एंड जैसे जैसे प्राइस आपका आपकी इस रेंज के अंदर जितनी ज़्यादा समय तक रहेगा कैंडल्स फॉर्म होंगी। बट इन कैंडल्स की खास बात क्या होती है कि यहाँ पर भी आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखने को मिल जाएंगे।
वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट का मतलब अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा जिस भी कैंडल के अंदर volume आएगी हम उसे कहते हैं वॉल्यूम्स ब्रेकआउट। अब जैसे ये वाली कैंडल बन गई, इसमें फिर से देखिए वॉल्यूम्स हमारी लेस होने लग गई, volume कम हो रही हैं, यहाँ भी कम हो रही हैं एंड यहाँ पर फिर से वॉल्यूम्स आपकी इंक्रीज हो गई, तो ये वॉल्यूम्स बढ़ गई, तो ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। इस वजह से क्या हुआ, हमारी ये जो मेजर कैंडल बनी ना, इसकी स्ट्रेंथ बढ़ती गई लोअर टाइम फ्रेम पर। अब स्ट्रेंथ बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि प्राइस का ये जो रेजिस्टेंस एरिया है ये उतना ही स्ट्रांग हो जाएगा, या फिर ये वाला जो सपोर्ट एरिया है ये उतना ही स्ट्रांग हो जाएगा। ब्रेक होगा, मूवमेंट वन साइडेड मूवमेंट्स होंगे। लेकिन इससे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपको करना क्या है, कि आपको बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। अगर इस तरह के स्ट्रक्चर से आपको बाइंग के कंफर्मेशंस मिल रहे हैं बट डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है। अब जैसे एनसीसी ही हो गया, हमें डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग शॉर्ट सेलिंग करनी थी, लेकिन इंटरनल स्ट्रक्चर्स आज हमें बोलते हैं कि नहीं ये तो बाइंग हो रहा है, लोअर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग ये स्ट्रॉन्ग लग रहा है एंड हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग ये वीक है, तो फिर हम ये ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे ही नहीं। दोनों ही टाइम फ्रेम्स की रीडिंग का पर्पस यही है कि हमें दोनों तरफ से कंफर्मेशंस मिले। एक्स्ट्रा कंफर्मेशंस के साथ हम काम करते हैं तो एक कॉन्फिडेंस के साथ में हम बैठे रहते हैं। तो हायर टाइम फ्रेम पर भी हम लोगों ने क्या देखा, वीक, लोअर टाइम फ्रेम पर भी वीक। इसी तरह से इन स्ट्रक्चर्स के साथ भी होता है। हायर टाइम फ्रेम पर अगर कोई स्ट्रक्चर आपको बाई के लिए बोल रहा है एंड लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप आकर के एंट्री ले रहे हो तो वहाँ पर भी बाइंग ही करोगे, शॉर्ट सेलिंग करनी नहीं है, अगर हो रही है तो हो जाए। यहाँ तक क्लियर। अब एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। देखिए एक इसके अंदर आपको चेंज ये करना होगा कि जो सेकंड वाली कैंडल आपकी बन रही है, सेकंड वाली कैंडल, इसकी volume अगर ज़्यादा नहीं भी है और इसके बाद की वॉल्यूम्स अगर ज़्यादा हो रही हैं इस तरह से, ये बात समझ पा रहे हैं। एक तो ये मेजर कैंडल आपकी बन गई और इसके अंदर एक छोटी सी कैंडल बन गई। अब यहाँ पर अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जा रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं हो रहे हैं, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कम ही हैं, बट प्राइस अपने इस मेजर लेवल को, मेजर कैंडल को ब्रेक नहीं कर रहा है, छोड़ नहीं रहा है, इस कैंडल के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। और जितनी भी कैंडल्स अंदर बन रही है उसमें से किसी भी कैंडल की volume के अगर ब्रेकआउट हो जाते हैं तो ये स्ट्रक्चर मेरा एक वैलिड स्ट्रक्चर बन जाएगा। हम लोग इसका यूज़ मार्केट में रीडिंग करने के लिए कर सकते हैं, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के लिए, एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के लिए, या इवन एंट्री या फिर स्टॉप लॉसेस लगाने के लिए भी इन स्ट्रक्चर्स का यूज़ करते हैं। तो एक चीज़ आपने देखी, हमने ये बिल्कुल नहीं कहा कि ये आपकी कोई मदर कैंडल बन गई या ये फलानी कोई कैंडल बन गई। हालांकि जब आप जाओगे टेक्निकल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं मदर कैंडल ही है, लेकिन मदर कैंडल का यूज़ वैसे नहीं होगा जैसे कि सभी लोग कर रहे हैं। इस वजह से ही स्टॉप लॉसेस जाते हैं। इसमें कुछ चीज़ें आपको अपनी तरफ से इंक्लूड करनी पड़ेंगी, रीडिंग्स करनी पड़ेंगी, तब जा कर के आप एक स्टेप आगे काम कर पाओगे। जैसे ये कैंडल बन गई, इसके अंदर वॉल्यूम्स को ऐड करो, जितने ज़्यादा समय तक मार्केट इस वाली कैंडल के अंदर रहेगी उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा ये, क्योंकि ब्रेकआउट के बाद में फिर मूवमेंट उसी दिशा में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये तो हो गया पहला, आई होप कि समझ में आया होगा। हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोगों की थिंकिंग ये भी हो कि ये तो प्रॉपर मदर कैंडल ही है, ये मदर कैंडल ही है, लेकिन जब आप मदर कैंडल पढ़ोगे तो आपको उसके अंदर कहीं पर भी ये वॉल्यूम्स के यूज़ वगैरह नहीं बताए जाएंगे। कोई भी आपको ये नहीं बताएगा कि ये एक कैंडल के बन जाने के बाद में जो बाकी की कैंडल्स बन रही इनका यूज़ क्या होगा और किस तरह से आगे की तरफ प्रिडिक्शन होगा। बस ये कैंडल होती, यहाँ पर बाई कर लो और नीचे की तरफ सेल कर दो, आप करके देखो क्या सक्सेस रेशियो है, ये भी आपको खुद पता चल जाएगा। तो ये पूरी चीज़ें इंक्लूड करो, प्राइस में भी इंक्लूड करो एंड वॉल्यूम्स के थ्रू भी ये समझो कि ये स्ट्रॉन्ग है या वीक है, आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी इससे। कि एक आपका ये डेली टाइम फ्रेम का एरिया हो गया। अब इस पॉइंट ऑफ एक्शन के पास में लोअर टाइम फ्रेम की फाइव मिनट की कैंडल्स ने अपने मूवमेंट्स करने स्टार्ट किए। अब यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स भी इस जगह पर अच्छी खासी आ रही थी, बट जैसे ही जैसे जैसे प्राइस आपका रेजिस्टेंस के पास गया, इसकी जो वॉल्यूम्स हैं ये डिक्रीज होने शुरू हो गए। जैसे कि एक, इसमें हम लोग करते क्या है, टोटल तीन कैंडल्स हमें हमारे रेजिस्टेंस के पास में चाहिए होती हैं, वॉल्यूम्स डिक्रीजिंग वे में हों, डिक्रीजिंग वे की सेम कलर की तीन कैंडल्स रेजिस्टेंस के पास में जाएं। इस तरह से क्या होता है, रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस मिलते हैं। प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स गिर रही है। ऑलरेडी ये एक पॉइंट ऑफ एक्शन है जहाँ से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। तो रेजिस्टेंस पर जैसे जैसे वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, हमें ये समझ में आ रहा है कि इसके अंदर की जो स्ट्रेंथ है ये कम पड़ रही है, या फिर एक चीज़ ये क्लियर हो जाती है कि ये जो रेजिस्टेंस हमने ऑलरेडी मार्क कर रखा है ये कंफर्म हो रहा है, ये रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पर इस गफलत में बिल्कुल मत रहना है कि वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं और प्राइस ने रेजिस्टेंस को टच किया, अब यहाँ से सीधे गिर ही जाएगा। नहीं, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। अगर इसने रेजिस्टेंस अभी जिस तरह से हमने बोला ना, बार बार हम बोलें कि रेजिस्टेंस कंफर्म हो रहा है, अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया तो क्योंकि रेजिस्टेंस था, अगर ये ब्रेक हो गया तो मूवमेंट बहुत बड़ा आपको मिलेगा। तो volume कम होने के साथ अगर प्राइस ऊपर की तरफ जाए तो फटाक से ट्रेड नहीं मार देना, यहाँ पर आप कंफर्मेशंस के लिए रुकोगे। वो कंफर्मेशंस कैसे होते हैं, देखिए एक तो होता है वी शेप। इस वी शेप में क्या होता है कि प्राइस आपका हाई के पास में गया इस तरह से लो और ये हाई बन गया, ये हुआ वी शेप। जैसे ही प्राइस इस लेवल के नीचे आकर के काम करना स्टार्ट कर देगा ना, आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ये तो शेप हो गया। ये बहुत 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 बेसिक चीज़ है, बहुत आसानी से दिखती है और काफ़ी सारे ट्रेड इसके ऊपर एग्जीक्यूट किए जाते हैं रोज़ डेली बेसिस पर। बहुत कम ही ट्रेडर्स ऐसे होंगे कि जो वी शेप के लो को ट्रेड ना करें, क्योंकि सबसे आसान तरीका यही होता है काम करने का। इसके अलावा जैसे ही यहाँ पर लास्ट कैंडल आपकी बनी, इस लास्ट कैंडल के पास में फिर से वही चीज़ आप इंक्लूड कर देना जो अभी हमने आपको बताई, यानी कि मदर कैंडल को लास्ट वाली कैंडल के एग्जैक्ट लो या फिर हाई। यहाँ पर अब क्या करना है, बाई तो करना नहीं है। अगर बाई करना होगा तो फिर हम देखेंगे कि अच्छा रेजिस्टेंस भी कंफर्म हो गया एंड यहाँ पर इंटरनल स्ट्रक्चर्स भी फॉर्म हो रहे हैं। इंटरनल स्ट्रक्चर्स का क्या है कि वॉल्यूम्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे, इस तरह से करते हुए वॉल्यूम्स आपके इंक्रीज होंगे, बट ये रहेगा रेजिस्टेंस के अंदर ही और आपके जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स बने ना इनके अंदर ही कैंडल रहेगी और जैसे ही लो ब्रेक करे आप ट्रेड मार दो। इससे सिंपल कोई चीज़ हो नहीं सकती। आप कहो कि अरे ये तो चार्ट बन चुका है, ये तो मार्केट बन गई, इसमें समझा रहा है।
आप रनिंग मार्केट में देख लो, जितने ट्रेड्स हम करें उन ट्रेड्स को उठा करके देख लो, एनसीसी का आज का ट्रेड आप देख लो, इससे अलग नहीं पाओगे आप। जो हमने सपोर्ट पर शॉर्ट सेलिंग की है, सेम स्ट्रक्चर को देखते हुए हमने शॉर्ट सेलिंग की है। इसके अलावा जितने भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं इन्हीं मेथड्स को देखते हुए फिर इसी की तरह जितने भी और मेथड्स हैं उनको देख करके हम काम कर रहे हैं। प्रैक्टिस में इन सारी चीज़ों को धीरे धीरे करके शामिल करो, कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। एक तरह से स्टॉक्स को या फिर किसी भी स्क्रिप्ट को रीड करने का जो आपको टेक्निकल एस्पेक्ट है ना, वो स्ट्रांग हो। एग्जीक्यूशन के वक्त एग्जीक्यूशन के वक्त ज़्यादा कंफ्यूज नहीं रहोगे आप। स्टॉप लॉस लगा करके काम करना है। अब ये भी नहीं है कि आंख बंद करके ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर दिए, स्टॉप लॉस लगाओ और काम करो, रिस्क और मनी को मैनेज करते हुए काम करो। तो उस तरह से अगर फिक्स हो जाओ कि रिस्क और मनी को हमें मैनेज करके रखना और फिक्स रहना इसके ऊपर, आप लॉस नहीं करोगे, कर ही नहीं सकते लॉस। लेकिन इसके पीछे की बहुत मेहनत है। बातें सुनने में और कहने में जितनी आसान है ना, एक्चुअली बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। एंड अभी आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाते हैं इसके। अब ओ पी यू एस डी टी का चार्ट देखिए, प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है एंड वॉल्यूम्स गिर रहे हैं। सिर्फ इतने से कैंडल्स में आप देखोगे तो यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स गिर रहे हैं एंड प्राइस अपने रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहा है। इसके बाद में जो फोर्थ कैंडल आपकी बनी है, आप इस वाली कैंडल को देख सकते हो। एक स्ट्रक्चर के अंदर सारी मार्किंग्स हम चलिए रिमूव कर देते हैं, सिर्फ इस एक कैंडल को मार्क कर रहे हैं। यहाँ पर इस एक कैंडल के अंदर देखिए वॉल्यूम्स आपके इंक्रीज हुए। प्राइस ने अपने ही इस वाले रेजिस्टेंस को ऊपर की तरफ ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन ये रेंज के अंदर ही आ गया। यहाँ पर भी ये कैंडल इसको अप साइड की तरफ नहीं टिका पाया और सीधे नीचे की तरफ गिर गई। एंड इसके बाद में बारह बजकर तीस मिनट की जो कैंडल है इसने लो ब्रेक कर दिया। आई होप कि यहाँ पर समझ पा रहे होंगे। डिक्रीजिंग volume के साथ में प्राइस ऊपर की तरफ गया, एक स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुआ इसके अंदर एंड जैसे ही वो स्ट्रक्चर नीचे की तरफ ब्रेक हुआ, प्राइस देखिए अभी तक ओ पी यू एस डी टी आपका लेवल के नीचे ही ट्रेड कर रहा है, इस एक जगह से ही ये ट्रेड कर रहा है। और आप देख लेना, अगर प्राइस ने ये वाले लेवल को ब्रेक नहीं किया तब तक ये वीक ही रहेगा और नीचे ही गिरता रहेगा। जब तक इस कैंडल का हाई नहीं टूट जाता O P U S D T weak ही रहेगा। ये मार्केट अभी चल रही है, इसके बाद में आप देखिएगा इसके अंदर होता क्या है। सेम चीज़ आप एम के आर में देख लो, ये बना आपका सपोर्ट एरिया, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, प्राइस आपका नीचे की तरफ आ रहा है। एंड इस स्ट्रक्चर के अंदर देखिए आपका एक स्ट्रक्चर और बना है ना, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए एंड प्राइस आपका आपकी रेंज के अंदर है एंड यहाँ से प्राइस आपका सपोर्ट भी ले रहा है। जैसे ही प्राइस ने आपके हाई यानी कि रेंजेस के हाई को ब्रेक किया, सीधे ही ऊपर और तब से नीचे की तरफ नहीं है। और ये लाइव मार्केट चल रही है एम के आर यू एस डी टी की, ये इसका सपोर्ट एरिया है। सपोर्ट पर आते हुए मार्केट ने अपने वॉल्यूम्स को कम किया, एक स्ट्रक्चर फॉर्म किया, स्ट्रक्चर के हाई को ब्रेक कर दिया। इसके बाद में यहाँ से हमें सिग्नल्स मिल रहे हैं कि हम लोग कोई भी डिसीजन यहाँ से अपना ले सकते हैं। तो सिर्फ इसके अंदर हमने मदर कैंडल नहीं देखी, मदर कैंडल में हमने अपने स्ट्रक्चर को ऐड किया, मदर कैंडल में हमने अपनी volume को ऐड किया एंड अब जब आप काम कर रहे हो तो 10 गुना बेटर काम आप यहाँ से अपना कर पाओगे। और जब सिर्फ आपको स्ट्रक्चर्स देखने हो और ये volume को इंक्रीज कर देना हो तो वॉल्यूम्स को आप इंक्रीज कर दो, सिर्फ स्ट्रक्चर्स को देखो। ओके, चलिए आज के वीडियो यहीं पर हम खत्म करते हैं। कोई भी क्वेश्चन रहता है तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ज़रूर से ज़रूर हम उसका रिप्लाई करेंगे। So thanks, good bye and we will meet again.